नमस्कार, मेरा नाम Neeraj Kumar है और जैसा कि आप सभी जानते हैं Marwari College में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टार्ट है। तो आपको मैं बता देना चाहूँगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है, physical document verification. जितने भी नए स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने एडमिशन लिया है उनका physical document verification का नोटिस आ चुका है। अभी बीकॉम का हो रहा है और वोकेशनल डिपार्टमेंट में जितने हैं उस सारे का हो रहे हैं। आपको नोटिस मिल जाएगा Marwari College के वेबसाइट में, जिसमें आप डाल देख सकते हैं, रोल नंबर दिया हुआ है, रूम नंबर दिया हुआ है और जिस रोल नंबर में आपका जिस डेट में दिया हुआ है उस डेट में उस टाइम पे जाना है, वहाँ पे सारा अलॉट किया गया है नोटिस में। तो मैं आपको बता देना चाहूँगा, आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के साथ साथ में आपका Registration भी होगा। जितने भी न्यू स्टूडेंट हैं, बैच हो गया 2020 से लेकर 2023 का, अभी डेट निकला हुआ है वोकेशनल का और बीकॉम का, इसके बाद बीए का भी आएगा। तो इसके साथ साथ में Registration भी होगा। Registration आपको जो फॉर्म है वेबसाइट में मौजूद है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। रोल नंबर अगर आपको मालूम मालूम नहीं है, रोल नंबर भी वेबसाइट में मौजूद है। मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप रोल नंबर निकाल सकते हैं और कैसे आप Undertaking भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहला बात है, आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है Registration के लिए। Registration form निकालना है, Undertaking जो हुआ था वो Undertaking लेना है। पहला बात है, आपको एक जेरोक्स कॉपी लाना है। कौन सा कौन सा डॉक्यूमेंट का जेरोक्स कॉपी लाना है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, जो फॉर्म आप भरे थे उस समय ऑनलाइन एप्लीकेशन जो फॉर्म आया था उसका जेरोक्स लगेगा। एडमिट कार्ड ऑफ किसका किसका एडमिट कार्ड लाना है, मैट्रिक का और इंटर का। जो आपका इंटर और मैट्रिक का था उसका एडमिट कार्ड चाहिए, जेरोक्स। मार्कशीट का, इंटर का जो मार्कशीट था आपका उसका जेरोक्स चाहिए। कास्ट, इनकम, रेसिडेंस, जैसे S T, S C, O B C जो थे कैटेगरी में उनका चाहिए। और फी रिसिप्ट चालान, जो चालान आप कटाए थे एडमिशन के समय में, जो है चालान कटाए थे वो चालान चाहिए। उसके बाद ओरिजिनल डॉक्यूमेंट क्या चाहिए वेरिफिकेशन के लिए, उसके लिए आपको लाना है Registration form. जो फॉर्म आप भरे थे उसका डाउनलोड करके जो प्रिंट आउट कराए हैं उनको निकाल करके लाना होगा आपको। Undertaking, आपको पता है कि Undertaking आपने जमा किया था और वोकेशनल नहीं जमा किए थे, लेकिन उसका जो Undertaking form आप वेबसाइट से डाउनलोड कर लीजिएगा। मैं अभी बताऊंगा कहाँ से आपको Undertaking form मिलेगा। उसके बाद आपको ओरिजिनल सीट लाना है, मार्कशीट लाना है मैट्रिक और इंटरमीडिएट का, टेंथ और ट्वेल्थ का मार्कशीट लाना है, माइग्रेशन सर्टिफिकेट भी लाना है, CLC college leaving certificate certificate और TC transfer certificate, character certificate, ये तीनों लेकर आना है आपको। इनकम सर्टिफिकेट if applicable, अगर एप्लीकेबल है तभी इनकम सर्टिफिकेट लाना है। और E W S if applicable, जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में डाले हैं उनके लिए एप्लीकेबल है कि ई ई डब्ल्यू एस का भी सर्टिफिकेट उनको चाहिए। और पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चाहिए तीन पीस, ठीक है। और जितने भी मैंने बताया जेरोक्स जितना लाना है, ओरिजिनल तो लेके आइएगा, ठीक है, जितने भी जेरोक्स लाइएगा उसको पिनअप करके लाइएगा और उसके ऊपर में आप जो Registration form मिलेगा उसको आप अटैच कर दीजिएगा। मैं आपको बताऊंगा कैसे अभी आपको कॉलेज के वेबसाइट में सारा डिटेल कैसे निकालना है, चालान कैसे निकालना है, आपको फॉर्म कैसे निकालना है, रिसिप्ट कैसे निकालना है, रोल नंबर आपको कैसे पता चलेगा, Undertaking आप कैसे निकाल सकते हैं, सारा मैं प्रोसेस अभी आपको बताऊंगा। और एक और बात, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में एक भी रुपये नहीं लग रहे हैं। अगर कोई भी स्टाफ, अगर कोई भी आपको डिमांड करते हैं पैसा का कि आप पैसा देके यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाइए, तो उससे बचेंगे आप, फ्रॉड से बचिएगा। अगर वैसा होता है तो आप प्रिंसिपल सर से आप डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं, कोई भी टीचर से कांटेक्ट कर सकते हैं, स्टूडेंट यूनियन के जो लीडर्स हैं उनसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। अभी मैं आपको वेबसाइट के थ्रू से बताऊंगा कहाँ से आप लोग प्रोसेस से आगे बढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ओपन करना है Marwari College का साइट, जो आपको पता है W W W dot Marwari college dot A C dot in. हम इसमें आप क्लिक कर दिए Marwari college dot A C dot in में, और मैं आपको दिखाना चाहूँगा, देखिए यहाँ पे स्लाइड जो आ रहा है आप मोबाइल से ही कर सकते हैं। यहाँ जैसे ही नीचे जाइएगा आप, यहाँ पे एक स्लाइड घूम रही है, आप देख सकते हैं एक स्लाइड घूम रही है, cut up list for provisional. और देखिए यहाँ पर आपको दिखेगा detail of student class verification और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, इसमें आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हैं एक नया स्लाइड खुल जाएगा और आपको सबसे ऊपर में दिख रहा होगा, देखिएगा डाउनलोड Undertaking. इसमें आप Undertaking डाउनलोड कर सकते हैं और Undertaking जैसे डाउनलोड कीजिएगा वो उसको फिलअप करके आपको लाना है। और उसके बाद अगर आप नीचे जाते हैं, जैसे आप नीचे आइएगा यहाँ पे देख लीजिए ये नोटिफिकेशन दिया हुआ है बीकॉम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ये जो नोटिस आपके पास आया था वो नोटिस दिया हुआ है। उसके बाद आप देखिए बीकॉम बॉयज़ का रोल नंबर और क्लास रोल नंबर का दिया हुआ है, बीकॉम गर्ल्स का रोल नंबर और क्लास नंबर दिया हुआ है। बाकी वोकेशनल डिपार्टमेंट में जितने भी आते हैं, वन ईयर सर्टिफिकेट कोर्स अमानत का है, बीएससी कंप्यूटर साइंस का है, बीएससी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का है, कंप्यूटर मेंटेनेंस का है, fashion designing, BSc biotech, BBA, CND, ये सारे ये सारे डिपार्टमेंट का आपको रोल नंबर यहाँ पे मिल जाएगा। और आपको मैं बता दूं कि रजिस्ट्-, Registration form कहाँ से मिलेगा। आपको Registration form का लिंक यहीं पे मिल जाएगा, कॉलेज के वेबसाइट पे इसी पे मिलेगा। अभी अपलोड नहीं हुआ है, होपफुली अभी तीन से चार, जब मैं वीडियो अभी बना रहा हूँ, तीन से चार घंटा के अंदर आपको अपलोड मिल जाएगा। यहीं पे आपको नोटिफिकेशन आएगा, सारा डॉक्यूमेंट आपको यहीं पे मिल जाएगा। यहाँ से आपको लाना है, प्रिंट करना है और प्रिंट करके उसको फिलअप करके कॉलेज में जब आपको डेट दिया गया है, आपको ये जो नोटिस आपको दिया हुआ है BCom document verification registration form, इसमें आपको रोल नंबर मिल जाएगा कि किस डेट में आपको आना है और किस टाइमिंग में आना है। वही उसी तरह वोकेशनल का दिया हुआ है, वोकेशनल का भी डेट और टाइम, यहाँ पे आपको सारा नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर किसी भी तरह का दिक्कत होता है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आ, मेरा नाम Neeraj Kumar हुआ और अगर आपको दिक्कत होता है तो मेरे नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, nine zero nine seven five zero triple three eight.
और अगर आपको कोई भी दिक्कत आता है तो आप कमेंट बॉक्स में भी अपना क्वेश्चन को एराइज कर सकते हैं। आप उसमें एराइज कीजिएगा, मैं आपको जवाब ज़रूर दूंगा। और और आपसे उम्मीद होगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और शेयर करें, ताकि जितने भी स्टूडेंट हैं उनका उनका तक यह जानकारी पहुंच पाए। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।